ओम शांति। आज 9 जून 2021 है। आज के दिन हम एक विशेषता को ध्यान में रखते हुए सारा दिन अटेंशन देकर चलेंगे और वो विशेषता है गुणग्राही दृष्टि। हम जब भी किसी से मिले, किसी के संबंध संपर्क में आए, तो उनके गुण को, उनकी विशेषता को ही देखें। ध्यान रहे, ये दृष्टि किसी के अवगुण पर न जाए, तो इस बात का हम पक्का करें। सुनते हैं आज का Slogan, अपने धारणा स्वरूप से योगी जीवन का प्रभाव डालना यह बहुत बड़ी सेवा है। जीवन में जब हम ज्ञान की धारणा करते हैं तो वो ज्ञान हमारा संस्कार बन जाता है, हमारा नेचुरल नेचर बन जाता है। यही धारणा स्वरूप कहलाता है। तो ईश्वरीय ज्ञान के धारणा स्वरूप जीवन ही योगी जीवन है। इसी योगी जीवन से बहुत सहज ही ऑटोमेटिकली सेवाएं होती रहती हैं। अर्थात धारणा स्वरूप आत्मा जो कुछ भी करती है वह कहती है, तो वो न केवल ज्ञान सुनाती है, परंतु जो ज्ञान उन्होंने अपने जीवन में धारण किया है वही धारणा उनके मुख से निकलता है। तो इसी कारण से जो कुछ भी वो बोलती है लोगों के दिलों पर बहुत गहरा प्रभाव डालता है। ज्ञान एक प्रकाश है। जो भी आत्मा सिर्फ ज्ञान सुनाती है तो वो ज्ञान का दान सभी मनुष्य आत्माओं को करती है। ज्ञान का प्रकाश उनको मिलता है। तो ज्ञान का प्रकाश मिलने से सभी मनुष्य आत्माएं खुश होते हैं, क्योंकि उनको पता चलता है कि हमें जीवन कैसे जीना है, जीवन किसको कहा जाता है। परंतु उस ज्ञान को जीवन में उतारे उसकी शक्ति उन्हें नहीं मिल पाती। इसीलिए उनके मुख से केवल यही शब्द निकलते हैं, आपका ज्ञान बहुत अच्छा, बहुत सुंदर है। परंतु जो धारणा स्वरूप आत्मा है वो अपने धारणा के बल से जब ज्ञान सुनाते हैं तो ज्ञान का प्रकाश भी लोगों को मिलता है और धारणा का बल अर्थात शक्ति भी लोगों को मिल जाती है। इसीलिए लोगों को उस ज्ञान को जीवन में उतारने की समर्थी प्राप्त हो जाती है।
उनको ज्ञान को धारण करने के लिए ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, सिर्फ धारणा स्वरूप आत्मा के जीवन को देखती रहती हैं और उस जीवन को देख करके अपने अंदर भी वो ज्ञान की धारणा करती रहती हैं। इसलिए कहा आज के Slogan में, ऐसे ज्ञान स्वरूप धारणा स्वरूप से जो लोगों के जीवन में प्रभाव डाले वही सबसे बड़ी सेवा है। तो आइए आज हम भी अपने जीवन को धारणा स्वरूप बनाएं। ओम शांति।